नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं A.S. ACADEMY, मैं हूं आपके साथ अरविंद। दोस्तों आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग 3 के लिए संस्कृत पेडागोजी के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों ये प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से आईएमपी हैं और आने की पूरी संभावना है, इसलिए आप वीडियो को अंत तक देखिएगा और देखने के बाद वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन क्रमांक पहला। पाणिनि की प्रमुख व्याकरणिक रचना है। जो पाणिनि थे, पाणिनि की प्रमुख व्याकरणिक रचना क्या है? महाभाष्य, अष्टाध्यायी, सिद्धांत कौमुदी या चरक संहिता। तो इनकी जो व्याकरणिक रचना थी पाणिनि साहब की, वो थी अष्टाध्यायी, इसलिए ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही होगा। ठीक है, आईएमपी क्वेश्चन से पूछा जाता है कि पाणिनि की रचना कौन है, तो आपको ध्यान रखना है अष्टाध्यायी है। ठीक है, निम्न में से कौन सा रचना कार्य उच्च स्तर से संबंधित है? आपका कौन सा कार्य उच्च स्तर से संबंधित है? शब्द परिवर्तन, रिक्त स्थान की पूर्ति या प्रश्न निर्माण या संक्षेपण। तो इसका जो सही आंसर होने वाला है वो कौन सा है? संक्षेपण है ना। रचना कार्य उच्च स्तर से संबंधित है यानी संक्षेपण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वृक्ष से पत्ता गिरता है, इसका शुद्ध अनुवाद है। वृक्ष से पत्ता गिरता है, इसका शुद्ध अनुवाद क्या होगा? वृक्षण पत्र पतति, वृक्षात पत्रम पतति, वृक्षेभ्यः पत्रम पतति, वृक्षान पत्रम पतति। तो इसका जो सही आंसर होगा वृक्षात पत्रम पतति, यानी ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही होगा। संस्कृत गद्य का प्राचीनतम उदाहरण मिलता है तैत्तिरीय संहिता में या अर्थवेद में या रामवेद में या ऋग्वेद में। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? संस्कृत पद्य का, सॉरी संस्कृत गद्य का प्राचीनतम उदाहरण मिलता है तैत्तिरीय संहिता में मिलता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आंसर सही है। नेक्स्ट है, अर्थवेद का छठा भाग है। अर्थवेद का छठवां नंबर यानी सिक्स्थ नंबर का पार्ट कौन सा है? पद्यात्मक, गद्यात्मक, गद्य पद्य की या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा अर्थवेद का छठा भाग है वो क्या है? गद्यात्मक है। ऑप्शन नंबर बी आंसर सही होगा। नेक्स्ट है, अरण्यकों में बहुलता है। जो अरण्यकों में बहुलता है किसकी है? पद्य की, गद्य की या गद्य पद्य की या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? गद्य की। ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही रहेगा। चलिए नेक्स्ट है, वैदिक आख्यानों में साहित्य का रूप मिलता है। जो वैदिक आख्यान है इसमें साहित्य का रूप मिलता है गद्य से, पद्य से या मिश्रित या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए आंसर आपका सही होगा, यानी गद्य से।
जो वेदों, ब्राह्मण ग्रंथों, अरण्यकों, उपनिषदों एवं छह वेदांगों में प्रयुक्त हुआ है वह क्या है? गद्य पद्य, सूत्र या गद्य। तो इसका जो सही आंसर रहेगा कौन सा होगा? गद्य होगा, ठीक है। लौकिक संस्कृत गद्य के रूप लिखे रूप मिलते हैं। जो लौकिक संस्कृत है उसमें गद्य के रूप कितने मिलते हैं? दो, तीन, चार या पांच। तो इसमें आप ध्यान रखना लौकिक संस्कृत गद्य के जो रूप मिलते हैं वो आपके कितने मिलते हैं? तीन मिलते हैं, ठीक है, तीन रूप मिलते हैं। नेक्स्ट है, गद्य पद्य की व्युत्पत्ति संस्कृत की धातु से हुई है। जो गद्य पद्य है, गद्य पद्य है उसकी व्युत्पत्ति संस्कृत की धातु से हुई है, गद से, गद, गद्दम से या सद्दम से या पदम से। तो इसका जो सही आंसर है गदम से, है ना, ग द ओ ए हलंत लगा है ना, ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही होगा। कवियों की कसौटी कहा गया है, जो कवियों की कसौटी है किसे कहा गया है? गद्य को या पद्य को या चंपू को या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखना कवियों की जो कसौटी कहा गया है वो किसको कहा गया है? गद्य को कहा गया है, यानी ऑप्शन नंबर ए आंसर सही है। नेक्स्ट है, कादम्बरी संस्कृत की किस विद्या का ग्रंथ है? जो कादम्बरी है यह संस्कृत की किस विद्या का ग्रंथ है? पद्य का या गद्य का या चंपू का या फिर नाट्य का। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? गद्य का, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी आंसर सही रहेगा। नेक्स्ट है, संस्कृत गद्य के कवि नहीं है। संस्कृत गद्य के कवि इनमें से कौन से नहीं है? दंडित, कालिदास, सुबंध या बाण। तो इसका ध्यान रखना, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं लोग, कभी कभार बोल देते हैं कि कालिदास गद्य के कवि हैं, बट कालिदास गद्य के कवि नहीं है संस्कृत में, इसलिए ऑप्शन नंबर बी आंसर ही आपका सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस कुमार चरितम ग्रंथ लिखा है। जो दस कुमार दस कुमार चरितम ग्रंथ लिखा किसने लिखा? बाण ने, दंडी ने या भारवी ने या फिर भास का है। तो इसका ध्यान रखना जो सही आंसर है दस कुमार चरितम ग्रंथ लिखा है, ये किसने लिखा था? दंडी ने लिखा था, इसलिए ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही है। अभिनव कादम्बरी के रचनाकार हैं। अभिनव कादम्बरी के रचनाकार कौन है? बाणभट्ट, अंबिकादत्त व्यास और अलोबिल नृसिंह और विश्वेश्वर, यानी कि कौन है? विश्वेश्वर है। तो इसका जो सही आंसर कौन सा होगा? अहोबिल नृसिंह, है ना, ऑप्शन नंबर आपका बी सी आंसर सही रहेगा।
चलिए नेक्स्ट है, आधुनिक संस्कृत महिमा, जो आधुनिक संस्कृत महिला गद्यकारों में प्रसिद्ध हैं, जो आधुनिक संस्कृत में जो महिला गद्यकार थीं उनमें प्रसिद्ध कौन है? पंडिता क्षमाराव, नलिनी, शालिनी और शशि। तो ध्यान रखना पंडिता क्षमाराव इसमें काफी प्रसिद्ध गद्य में थी जो संस्कृत की थी, ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आंसर आपका सही है। गद्य शैली की विशेषता क्या है? गद्य शैली की जो विशेषता क्या है? समास की बहुलता, संधि का प्रयोग या विभक्ति का प्रयोग या उपसर्ग का प्रयोग। तो गद्य की शैली की जो विशेषता है वो ध्यान रखना हमेशा समास की बहुलता है। चलिए नेक्स्ट है, प्रारंभिक कक्षाओं में मौखिक कार्य शुरू करने के लिए किस संस्कृत गद्य विधि का प्रयोग किया जाता है? तुलना विधि का, कोश विधि का या प्रसंग विधि का या उद्बोधन विधि का। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा विधि को होगा? उद्बोधन विधि का प्रयोग किया जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आंसर आपका सही होगा। नेक्स्ट है, कथन विधि का दूसरा नाम है। जो कथन विधि है इसका दूसरा नाम क्या है? कोश विधि, प्रसंग विधि या अनुवाद विधि या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर रहेगा कथन विधि का दूसरा नाम क्या है? अनुवाद विधि होगा, ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आंसर आपका सही रहेगा। नेक्स्ट है, शब्दों का अर्थ स्पष्ट करने के लिए निहित मूल धातु, प्रत्यय, उपसर्ग, विभक्ति आदि का विश्लेषण किया जाता है। यह प्रसंग विधि में है या टीका विधि में है या कोश विधि में है या व्युत्पत्ति विधि में। तो इसका जो सही आंसर होने वाला है वो कौन सा होगा? व्युत्पत्ति विधि में, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। पद्य शिक्षण में कौन सी प्रणाली सर्वाधिक रूप से श्रेष्ठ मानी जाती है? जो पद्य शिक्षण है इसमें प्रणाली जो आपकी कौन सी प्रणाली सर्वाधिक रूप से श्रेष्ठ मानी जा सकती है? दंडावयन या खंडावय या भाष्य या नाट्य प्रणाली। तो इसमें कौन सा माना जाएगा? खंडान्वय। खंडान्वय जो प्रणाली है सबसे श्रेष्ठ मानी जाएगी, ठीक है। साहित्य की कौन सी विद्या हृदय को अधिक स्पर्श करती है? जो साहित्य की सबसे अच्छी कौन सी विद्या है जो हमारे हृदय को स्पर्श मतलब छूती है? गद्य, पद्य या नाट्य या अनुवाद। तो इसका सही जो आंसर होगा वो कौन सा होगा? पद्य। पद्य जो साहित्य है हमारे हृदय को बिल्कुल स्पर्श करते हैं। जब हृदय की भावना इतनी अधिक वेगवती होकर हृदय में नहीं समा पाती तब किस रूप में फूट पड़ती है? दुख रूप में, सुख रूप में या कविता के रूप में या फिर गद्य रूप में। तो ध्यान रखना, आप इस अच्छे से समझ सकते हो कि जब हृदय की भावना इतनी अधिक वेगवती होकर हृदय में नहीं समा पाती है तब वो क्या करते हैं? कविता का रूप ले लेती है। इसलिए ऑप्शन नंबर सी आंसर आपका सही रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बधिक के बाण चलाने के बधिक के बाण चलाने से आहत क्रौंच पक्षी के दुख से विलाप करती हुई क्रौंची के करुण क्रंदन को सुनकर किसने मुख से छंद रचना हुई, किसकी रचना हुई है? तुलसीदास जी की, कालिदास की या वाल्मीकि या वेदव्यास की? तो इसकी जो सही आंसर है दोस्तों, यह रचना किसकी है? आपके वाल्मीकि जी की। वाल्मीकि जी ने कहा था कि बधिक के बाण चलाने से आहत क्रौंच पक्षी के दुख से विलाप करती हुई क्रौंची के करुण क्रंदन को सुनकर किसके यानी किनके मुख से छंद रचना हुई, ये उनके छंद रचना है, यह वाल्मीकि जी के मुँह से छंद रचना हुई थी। ठीक है, तो दोस्तों ये हमने यहाँ पर फिनिश कर लिया practice set. Next practice sets हम आपके लिए बहुत जल्दी लेकर आएंगे, तो ध्यान रखिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के साइन पे क्लिक कर लें, जिससे आने वाले हमारे लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहेंगे। और वर्ग तीन के यदि आपने नोट्स परचेस नहीं किए तो वर्ग तीन के नोट्स जरूर परचेस कर लीजिएगा और इस दिए गए नंबर पे अपना नाम और अपना एड्रेस मुझे व्हाट्सअप कीजिएगा, नोट्स बुक हो जाएंगे। तीन से चार दिन में नोट्स आपके घर पर स्पीड पोस्ट के माध्यम से पहुंच जाएंगे।